जै हिंद दोस्तों, आज हम बाट करने वाले हैं, हमारे वीर सैनिक बाबा हर्भजन सिंग के बारे में. Let's start the video. बाबा हर्भजन सिंग का इतिहास वैसे तो हमारे देश में देवी देवताओं के काफी मंदिर बने है. लेकिन, क्या आपने कभी सुना है किसी सैनिक का मंदिर? एक ऐसा मंदिर जहां दूर-दूर से लोग पूजा अर्चना करने के लिए आते हैं. वह मंदिर किसी देवी देवता का नहीं बलकी भारतिय सैनिक बाबा हर्भजन सिंग का है. विभिन मान्यताओं के अनुसार, बाबा हर्भजन सिंग मरने के बाद भी अपनी नौकरी कर रहे हैं. यह सुनकर आपको काफी हैरानी हुई होगी, लेकिन यह एक सच है. सिक्किम में बने बाबा हर्भजन सिंग का मंदिर बहुत लोगों का आस्था का भी प्रतीक माना जाता है. बाबा हर्भजन सिंग का जन 30 अगस्त 1946 को गुज्रावाला पंजाब वर्तमान पाकिस्तान के सद्राना गाव में हुआ था. उन्होंने अपनी प्राथमिक शिक्षा वही के स्थानिय स्कूल से प्राप्त की थी. मार्च 1955 में उन्होंने डियेवी, हाइ स्कूल, पट्टी से दस्वी की थी. बच्पन से ही वह एक फौजी बनना चाहते थे. जिसके चलते वर्ष 1966 को हर्भजन सिंग भारतिय सेना के पंजाब रेजिमेंट में सिपाही के रूप में भरती हुए. बाबा हर्भजन सिंग का सैन्य करियर वर्ष 1956 में हर्भजन सिंग पंजाब रेजिमेंट में भरती हुए जिसके बाद उन्हें सिग्नल कौ में शामिल किया गया जहां 30 जून 1965 को हर्भजन सिंग को एक कमीशन का कार्यभार सौपा गया जिसके बाद उन्हें 14 राजपूत रेजिमेंट में तैनात किया गया वर्ष 1965 के भारत पाकिस्तान युध्ध में उन्होंने महत्वपूल भूमिका निभाई जिसके चलते उनका स्थानां तरण 18 राजपूत रेजिमेंट में हुआ वर्ष 1960 में हर्भजन सिंग 23 पंजाब रेजिमेंट के साथ पूर्वी सिक्किम में तैनात किया गया उसी वर्ष 4 अक्टूबर 1960 को वह पूर्वी सिक्किम के नाथुला दर्रे से डोंच्वी तक खच्चरों के एक समुह पर रसद लेकर जा रहे थे विभिन स्त्रोतों के अनुसार यह कहा जाता है कि उसी समय उनका पैरफिसल गया और वह नदी में गिर गये तेज बहाव होने के कारण उनका शरीर 2 किलोमीटर दूर चला गया जब इस दुरगटना की सुचना भारतिय सेना के उच्च अधिकारियों को मिली तभी उन्होंने हर्भजन सिंग की तलाश करनी शुरू कर दी जिसमें पांच दिन तक सर्च ओप्रेशन चला फिर उन्हें लापता घोशित कर दिया गया पांचवे दिन उनके एक साथी सिपाही प्रीतम सिंग को सपने में आकर हर्भजन सिंग ने अपनी मृत्यू की जानकारी दी और बताया कि उनका शव कहां पर है बाबा हर्भजन सिंग पंजाब रेजिमेंट में लेकिन सेना के अधिकारियों को अब भी विश्वास नहीं था कि प्रीतम सिंग के सपने में हर्भजन सिंग आया और अपनी मृत्यू का कारण बताया सेना में किसी ने भी प्रीतम सिंग की बातों पर यकीन नहीं किया और जब उनके शव का कोई पता नहीं मिलने पर सेना के कुछ अधिकारी हर्भजन सिंग के बताय स्थान पर गए जहां उन्हें हर्भजन सिंग का मृत शरीर मिला, जिसे देख सेना के सभी अधिकारी आश्चरे चकित रह गए उन्होंने प्रीतम सिंग से माफी मांगी और सम्मान पूर्वक हर्भजन सिंग का अंतिम संसकार किया संसकार के कुछ समय बाद एक बार फिर हर्भजन सिंग प्रीतम सिंग के सपने में आये और अपनी समाधी बनाने की इच्छा व्यक्त की जिसके चलते सेना के उच्छ अधिकारियों ने छोक या छोक नामक स्थान पर उनकी समाधी बनाई विभिन सैनिक अधिकारियों के अनुसार कहा जाता है कि मृत्यू के बाद भी बाबा हर्भजन सिंग अपनी ड्यूटी करते हैं और चीन की सभी गतिविधियों पर नजर रखते हैं और समय समय पर सैनिकों को सतर करते रहते हैं जिसके चलते हर्भजन सिंग पर लोगों का इतना विश्वास बढ़ गया, सेना द्वारा बाकी सभी की तरह हर्भजन सिंग को भी वेतन, दो महीने की छुट्टी इत्यादी सुविधाय दी जाती थी। लेकिन अब वह रिटायर हो चुके हैं, जिसके चलते भारतिय सेना द्वारा उन्हें मरनो परांथ कैप्टन की उपाधी से सम्मानित किया। सिक्किम में नाथुला पास प्रचलित मान्यताय ऐसा कहा जाता है कि अन्यसैनिकों की तरह हर्भजन सिंग को भी मरनो परांथ दो महीने की छट्टी दी जाती थी। जिसमें उनका सामान एक ट्रेन के माध्यम से उनके घर तक पहुँचाया जाता था। जिसके लिए टिकट भी बुप करवाई जाती है और स्थानिय लोग उनके सामान को लेकर जुलूस के रूप में उन्हें रेल में स्टेशन तक छोड़ने जाते हैं। बाबा हर्भजन सिंग का ट्रेन टिकट बाबा हर्भजन सिंग मंदिर में बाबा हर्भजन सिंग के जूते और बाकी का सामन रखा गया है। जिसकी भारतिय सेना के जमान चौकीदारी करते हैं और उनके जूतों को प्रतिदिन पॉलिश भी करते हैं। वहाँ पर तैनात सिपाहियों का कहना है कि रोज उनके जूतों पर किचर लगा हुआ होता है और उनके विस्तर पर सल्विटे पर दिखाई पड़ती है. बाबा हर्भजन सिंग का मंदिर में रखा सामान भारतिय सेना के अलावा चीन की सेना का भी मानना है कि उन्होंने रात के समय बाबा हर्भजन सिंग को घुरे पर सवार वोकर गश्ट लगाते हुए देखा है. सुत्रों के मुताबिक बाबा हर्भजन सिंग अशरीर भारतिय सेना की सेवा करते आ रहे हैं और इसी के मद्दे निजर बाबा हर्भजन सिंग को मृत्य प्रांत अशरीर भारतिय सेना की सेवा में रखा गया यही नहीं उनकी याद में भारतिय सेना द्वारा एक मंदिर का निर्मान करवाया गया यह भी कहा जाता है कि यहां रखे पानी की बोतल में चमतकारिक गुना जाते हैं और इसका 21 दिन तक सेवन करने से श्रद्धलू अपने रोगों से चुटकार पाते हैं भजन सिंग के मंदिर में रखी पानी की बोतले बताया जाता है कि नाथुला में जब भी भारत और चीन के बीच फ्लैग मीटिंग होती है तो चीनी सेना बाबा हर्भजन के लिए एक अलग से कुरसी लगाते हैं अबा हर्भजन सिंग के जीवन पर आधारित फिल्म बाबा हर्भजन सिंग के जीवन पर आधारित एक लगू फिल्म प्लस माइनस बनाई गई जिसमें बहुचर्चित यूटूबर भुवन बाम वा बॉलीवुड अभिनेत्री दिव्यादत्ता ने कार्य किया है आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट विडियो में जै हिंद बंदे मातरम